स्वागत है संध्या के किचन में। आज हम बनाने जा रहे हैं dal palak. हमने चार रंग का दाल ले लिया है। तूर दाल, मूंग दाल, उड़द दाल, मसूर दाल। ये सब अच्छे से हम साफ़ कर लिया है। अभी हम कुकर में डाल के अच्छे से धो लेंगे दो तीन पानी। हमने पालक को अच्छे से साफ़ करके धो के काट लिया है। अभी हम कुकर में डाल देंगे। इस तरह से बनाएँगे ना तो बहुत अच्छा dal palak बन के तैयार होता है। अभी हम दो गिलास पानी डाल दे रही हूँ। हल्दी, मिर्ची, धनिया मसाला डाल दे रही हूँ, एक चम्मच। एक चम्मच नमक डाल दे रहे हूँ स्वाद अनुसार। अभी हम थोड़ा सा कुकर के ढक्कन में थोड़ा सा हम ऑयल डाल रहे हैं, जैसे कि बहे ना दाल हमारा। अभी हम कुकर के ढक्कन को अच्छे से हम बंद कर देंगे और सीटी लगा देंगे। अभी हमें चार सीटी देना है, दो फुल आंच, दो धीमी आंच। अभी हमारा कुकर ठंडा हो गया है। अभी चलिए हम देखते हैं हमारा दाल पक गया है कि नहीं। देखिए हमारा दाल एकदम से परफेक्ट पक पक गया है। देखिए एकदम से अच्छा हो गया है हमारा दाल। अभी हम फ्राई के लिए एक टोप रख देंगे, उसमें ऑयल डाल देंगे दो चम्मच। अभी हम टमाटर, प्याज, लहसुन, लाल मिर्च। अभी हम एक टोप ले रही हूँ, उसमें हम तेल डाल दे रहे हैं और लहसुन डाल दे रहे हैं। लहसुन हमारा हल्का सा ब्राउन हो जाए, फिर हम उसमें कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज हमारा हल्का ब्राउन हो जाए तब तक हमें चलाना है। हमने गैस को स्लो आंच रखा है, नहीं तो प्याज जलने का डर रहता है। अभी हम आधा चम्मच जीरा डाल दे रहे हैं, जीरा भी अच्छे से ब्राउन हो जाए। अभी हम एक पिंच हींग डाल रहे हैं। हींग का बहुत अच्छा टेस्ट आता है पालक के दाल में, आप लोग ज़रूर हींग डालिए, बहुत खुशबू भी आता है, टेस्ट भी आता है।
अभी प्याज हमारा हल्का ब्राउन हो जाए। अभी हम हरा मिर्च और दो लाल मिर्च डाल दिए हूँ। बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और लाल मिर्च का तो हम डेकोरेट के लिए मैं रख दी हूँ। अभी हम हल्का सा ब्राउन हो जाएगा ना, मैं उसको निकाल लूँगी। अभी देखिए हमारा प्याज फ्राई हो रहा है। अभी हम एक टमाटर काट ली हूँ, टमाटर को डाल दूँगी। टमाटर भी अच्छे से हमारा सॉफ्ट हो जाना चाहिए। टमाटर का तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है पालक दाल में। dal palak आप लोग भी ज़रूर बनाइए, बहुत टेस्टी होता है। देखिए हमारा टमाटर पिघल गया है। अभी हम आधा चम्मच नमक डाल दे रहे हैं। नमक डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जैसे कि हमारा टमाटर एकदम सॉफ्ट हो जाए। आधा चम्मच हम हल्दी, मिर्ची, धनिया का पाउडर डाल दे रहे हैं। ये भी अच्छे से पक जाना चाहिए, तब तक हम चलाएँगे, जब तक अच्छे से पकेगा नहीं। देखिए हमारा टमाटर सॉफ्ट हो गया है। अभी हम dal palak जो उबाल के रखे थे, अभी हम टोप में डाल देंगे। डाल के अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। देखिए अच्छा लग रहा है, बहुत प्यारा सुंदर कलर लग रहा है। देखने में इतना अच्छा लग रहा है तो खाने में कितना टेस्टी होगा। देखिए परफेक्ट दाल हमारा बन के तैयार हो रहा है। इस तरह से दाल आप लोग ज़रूर बना के खाइए और हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि कैसा लगा हमारा दाल। देखिए अभी हम आप लोग को सर्व करके दिखा देते हैं। परफेक्ट एकदम गाढ़ा दाल बन के तैयार हुआ है। हमारा dal palak पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। अभी हम देखिए आप लोग को डेकोरेट करके दिखा दे रहे हैं। अगर हमारे चैनल पे नए हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन बटन ज़रूर दबाना। Tata bye bye.